तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इन्फो एज यानी कि naukri डॉट कॉम के बारे में। और इस स्टॉक में देखिए हमको पिछले कुछ समय से बहुत भारी गिरावट देखने को मिल रही है। ऑल टाइम हाई से ये स्टॉक ऑलमोस्ट 50% के आसपास करेक्ट हो चुका है। और आज के दिन की भी अगर आप देखें तो आज भी यहाँ पर करीब 3% की हमको गिरावट देखने को मिल रही है। हालांकि देखिए मार्केट यहाँ पर आज के दिन अच्छा खासा तेज हमको देखने को मिल रहा है, लेकिन स्टिल इस स्टॉक में रिकवरी के कोई भी संकेत नहीं है। तो ये गिरावट क्यों है, इसके पीछे क्या रीज़न है, तो उस रीज़न को हम यहाँ पर पूरा दोस्तों एनालाइज करने वाले हैं, इसके इंपैक्ट को हम समझने वाले हैं, पूरा विश्लेषण आपके साथ यहाँ पर मैं साझा करने वाला हूँ। और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे हमारी आगे की क्या रणनीति होनी चाहिए as a investor in the Info Edge stock, हमको यहाँ पर क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करनी चाहिए फॉर दी लॉन्ग टर्म, वो भी आपको मैं बताने वाला हूँ। मेरा पर्सनल ओपिनियन भी आपके साथ साझा करूंगा। टेक्निकल चार्ट पे देखेंगे क्या स्थिति यहाँ पर नजर आ रही है, क्या ये स्टॉक और गिर सकता है या नहीं, अगर गिरता है तो कहाँ तक गिर सकता है, क्या सपोर्ट लेवल है, क्या हमको करना है बाय होल्ड सेल। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले आपको दोस्तों मैं टेक्निकल चार्ट पे ही समझाना चाहूँगा, देखिए क्या स्थिति है। तो आप देखिए ऑल टाइम हाई की बात करें तो उससे ये स्टॉक ऑलमोस्ट 46% करेक्ट हो चुका है। बहुत तगड़ी गिरावट इसमें ऑलरेडी हो चुकी है। लेकिन ये जो पैटर्न है दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा जो पैटर्न यहाँ पर बन रहा है उससे प्रतीत होता है, होता है कि ये जो स्टॉक है और यहाँ पर फर्दर गिरावट दिखा सकता है। तो वो है यहाँ पर हेड एंड शोल्डर पैटर्न। और इस स्टॉक के बारे में हमने लगातार चर्चा करी है जब हमने टेक्निकल एनालिसिस किया है आईटी सेक्टर की कंपनीज को, तो ये जो पैटर्न है हमने लगातार देखा है वहां पर, और इस पैटर्न का जब ब्रेकडाउन होता है तो फर्दर हमको गिरावट देखने को मिलती है। तो अगर दोस्तों यहाँ पर ये स्टॉक बाय चांस सपोर्ट ले लेता है तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन यहाँ पर जो प्रतीत हो रहा है वो ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर ब्रेकडाउन ऑलमोस्ट हो चुका है। देखिए आप दोस्तों, ये जो वॉल्यूम की कैंडल्स आपको देखने को मिल रही है, नीचे वॉल्यूम आपको देखने को मिल रहा है, और ये जो एक नेक लाइन का ब्रेकडाउन है, एक ये मेजर डिमांड जोन है यहाँ पर, उसका ब्रेकडाउन हो चुका है। तो यहाँ से मुझे लगता है फर्दर सेल ऑफ हमको आता हुआ देखने को मिल सकता है। यहाँ पर कई लोग जो है अपनी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ हमको करते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो जो इसकी गिरावट है मुझे लगता है नेक्स्ट सपोर्ट है यहाँ पर करीब 3600 का, और यहाँ से भी फर्दर गिरावट होती है तो जो इसका नेक्स्ट सपोर्ट होगा वो होगा दोस्तों करीब करीब 3200 से 3250 के आसपास। तो यहाँ तक ये स्टॉक हमको आता हुआ देखने को मिल सकता है अगर ग्लोबल, अ, जो है अनसर्टेनिटी हमको यहाँ पर जारी रहती हुई देखने को मिली, ब्रॉडर मार्केट्स में हमको करेक्शन देखने को मिली, तो हो सकता है ये स्टॉक यहाँ पर हमको देखने को मिल जाए। लेकिन अगर ये स्टॉक यहाँ आ जाता है तो मेरे ख्याल से एक अपॉर्चुनिटी होगी दोस्तों लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि इन्फो एज की बात करें तो बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है, एक डिफरेंट बिजनेस मॉडल है, हाई ग्रोथ कंपनी यहाँ पर नजर आती है। तो हमको यहाँ पर क्या करना है उसके बारे में थोड़ी देर में हम आगे चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले हम रीजन को समझते हैं कि यहाँ पर क्या रीजन है, क्यों गिरावट हो रही है। तो सबसे पहले दोस्तों जो पहला रीजन है वो है दोस्तों इनकी इन्वेस्टिंग कंपनीज में गिरावट। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ जोमेटो की। तो अगर आप देखें जोमेटो का स्टॉक 63% से ज़्यादा करेक्ट हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, 63% से ज़्यादा करेक्ट हो चुका है, मतलब कि आप समझिए कि यहाँ पर जो इसकी वैल्यू है वो सिक्सटी परसेंट से इरोड हो चुकी है, जो एक लाख करोड़ का मार्केट कैप पर ये कंपनी लिस्ट हुई थी। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर 63 परसेंट से ज़्यादा स्टॉक में करेक्शन, यानी कि जोमेटो की बात करें तो अभी इसका मार्केट कैप 50,000 करोड़ का है और एक लाख करोड़ से ऊपर के मार्केट कैप पे ये कंपनी लिस्ट हुई थी। और अब जब इतनी गिरावट हो चुकी है तो इन्फो एज की वैल्यू यहाँ पर कम हो चुकी है। वो कैसे, तो मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे जोमेटो का तो इन्फो एज का होल्डिंग आप देख सकते हैं यहाँ पर पंद्रह परसेंट की हमको देखने को मिलती है। मतलब जब इसका एक लाख करोड़ का मार्केट कैप था, राउंड ऑफ में ले लीजिए, तो पंद्रह परसेंट होता है पंद्रह हज़ार, तो यहाँ पर पंद्रह हज़ार करोड़ की वैल्यू थी यहाँ पर जोमेटो में इन्फो एज के स्टेक की। लेकिन अब जब ये पचास हज़ार हो चुका है तो आप समझिए कि दोस्तों यहाँ पर हाफ हो चुकी है वैल्यू और इनफैक्ट उससे भी कम हो चुकी है सिक्सटी परसेंट स्टेक। तो मतलब सात हज़ार करोड़ के आसपास की यहाँ पर अब वैल्यू रह चुकी है जो पहले पंद्रह हज़ार करोड़ की थी। तो इतना बड़ा नुकसान यहाँ पर, इतनी बड़ी जो है कैपिटल इरोड होती हुई हमको देखने को मिली है। और जोमेटो ने यहाँ पर इस क्वार्टर में भी बिल्कुल भी स्टेक अपना कम नहीं किया है जोमेटो में, तो इसीलिए दोस्तों ये जो है हमको डेफिनेटली इन्फो एज के स्टॉक में इतना प्रेशर देखने को मिल रहा है। तो ये होगी पहली। अब दूसरी इन्वेस्टिंग कंपनी की बात करें, ये भी लिस्ट हुई थी, ठीक है, तो इसकी जो वैल्यू है वो देखिए 56% से ज़्यादा खत्म हो चुकी है और यहाँ पर एक मेजर सपोर्ट है, इसका भी यहाँ पर प्रतीत हो रहा है कि ब्रेकडाउन हो जाएगा। तो 50% से ज़्यादा वैल्यू यहाँ पर इन्फो एज की पॉलिसी बाजार में भी इरोड हो चुकी है। अभी मार्केट कैप आप देखेंगे 28,000 का है और ये भी दोस्तों आई थिंक करीब सत्तर अस्सी हज़ार करोड़ के आसपास ये कंपनी जो है लिस्ट हुई थी, ठीक है। अभी हम देखते हैं यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो मेक सेंस टेक्नोलॉजीज जो बेसिकली इन्फो एज वेंचर्स की एक सब्सिडरी है, उसके थ्रू यहाँ पर जो है पीबी फिनटेक में स्टेक है इन्फो एज का थर्टीन परसेंट का। तो आप थर्टीन परसेंट निकालेंगे करीब करीब यहाँ पर दोस्तों अस्सी हज़ार का, तो वो करीब करीब आपके निकल के आता है दस हज़ार करोड़ के आसपास। तो दस हज़ार करोड़ की वैल्यू जो थी अब इरोड होकर रह चुकी है दोस्तों करीब करीब तीन हज़ार करोड़ की। तो यहाँ पर भी सात हज़ार करोड़ का नुकसान है। तो आप देखिए दोस्तों टोटल दोनों का मिला के मान के चलिए दोस्तों तेरह से पंद्रह हज़ार करोड़ के आसपास का नुकसान यहाँ पर इन्फो एज को देखने को मिला है। तो इसी की वजह से हमको इस स्टॉक में भी इतना प्रेशर देखने को मिल रहा है। तो ये रीज़न है दोस्तों कि इन्फो एज के स्टॉक में हमको प्रेशर देखने को मिला है। साथ ही साथ बात करते हैं तो मार्च के क्वार्टर में देखिए आप एफ I S ने अपने स्टेक को यहाँ पर तीन चार परसेंट तक कम कर लिया है। तो ये भी एक रीज़न था कि एफ I S selling की वजह से भी इस स्टॉक में हमको ऊपरी स्तरों से इतनी गिरावट देखने को मिली थी। हालांकि पॉजिटिव चीज़ ये है कि यहाँ पर डी I S ने अपने स्टेक को लगातार बढ़ाया है। प्रमोटर्स ने अपने स्टेक को बहुत ही नेग्लिजिबल यहाँ पर हमको कम जो है प्रमोटर के स्टेक हमको कम होते हुए देखने को मिले हैं। मेरे पास एक क्वेश्चन हमेशा आता है कि यार स्टॉक का पी जो है बहुत कम है, तो यहाँ पर क्यों इतनी गिरावट हो रही है? दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा स्टॉक का वैल्यूएशन जो है इतना अट्रैक्टिव नहीं है जितना आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, क्योंकि ये बेसिकली इसकी कंसोलिडेटेड पी है। और अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँ पिछले दो क्वार्टर की अगर मैं बात करूं तो आप देखिए इनका प्रॉफिटेबिलिटी आपको सात हज़ार करोड़ चार हज़ार करोड़ के आसपास देखने को मिलती है। उसके पीछे का रीज़न है कि पॉलिसी बाजार और यहाँ पर जोमेटो लिस्ट हुई थी और यहाँ पर ये स्टेक अपने थोड़े से बेचे थे इन्होंने, इसकी वजह से इनकी जो है अदर इनकम यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आई थी, जिसकी वजह से इनके ईपीएस बढ़ते हुए नजर आए थे। अगर ईपीएस हमको एक वन टाइम गेन यहाँ पर होता हुआ नजर आया था, ईपीएस अगर इतने बढ़ जाएंगे, ठीक है, तेईस पचास ग्यारह के ईपीएस पे जो कंपनी काम करती है वो अगर पाँच सौ साढ़े तीन सौ का ईपीएस रिपोर्ट करेगी तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर स्टॉक का पी कम होता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप स्टैंड अलोन बेसिस पे देखेंगे तो इसका पी दोस्तों अभी भी 100 के ऊपर चलता है, जो कि बहुत ही महंगा है, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे यहाँ पर अब अट्रैक्टिव होते हुए वैल्यूएशन नजर आ रही है, क्योंकि इसका जो हिस्टोरिकल पी है वो आई थिंक 90 के आसपास चलता है। तो यहाँ पर अगर ये स्टॉक और गिरता है तो यहाँ पर रिस्क रिवॉर्ड रेशो फेवरेबल हो जाएगा। क्योंकि मैं बात करता हूँ कंपनी की, तो देखिए कंपनी की दोस्तों बात करें हम तो रेवेन्यू रिक्रूटमेंट वर्टिकल से 70% रेवेन्यू इनका आता है, मतलब कि नौकरी डॉट कॉम वाला जो इनका प्लेटफॉर्म है 90% यहाँ पर जो है मोनोपोली, उसके ऊपर 90% ट्रैफिक नौकरी डॉट कॉम पे हमको जाता हुआ देखने को मिलता है। और हमने देखा है कि इनका जो मेन सेगमेंट है आईटी और आईटीएस जो एक सेगमेंट है जहाँ से ये, अ, इनकी लिस्टिंग हमको देखने को मिलती है, मतलब इनके जो है, अ, हमको इनके जो पोर्टल पे यहाँ पर जॉब लिस्टिंग हमको देखने को मिलती है वो इन्हीं कंपनीज के थ्रू देखने को मिलती है। और हमने देखा है कि पिछले क्वार्टर में, पिछले दो क्वार्टर में जो आईटी कंपनीज हैं, जो आईटीईएस कंपनीज हैं, उन्होंने बहुत ज़बरदस्त हायरिंग की है और उसका फ़ायदा मुझे लगता है नौकरी डॉट कॉम को डेफिनेटली होता हुआ देखने को मिलेगा। और जो इनकी दूसरी कंपनीज हैं, मैं जीवन साथी की बात करूँ तो एक शादी का सीज़न हमको दोस्तों आता हुआ देखने को मिल रहा है, हो सकता है वहाँ पर भी हमको फ़ायदा देखने को मिले। रियल एस्टेट में जो पिकअप है 99 एकर्स को भी फायदा मिलता हुआ देखने को मिलेगा। शिक्षा डॉट कॉम को भी यहाँ पर फायदा मिलता हुआ देखने को मिलेगा, क्योंकि अब सारे हमको यहाँ पर सारी चीज़ें वापस से शुरू होती हुई देखने को मिली। और बिलिंग्स हमने देखा पिछले क्वार्टर के जो नंबर्स थे काफ़ी ज़बरदस्त थे, सारे सेगमेंट की जो बिलिंग्स हैं उनमें हमको डबल डिजिट ग्रोथ देखने को मिली थी। तो कंपनी काफ़ी अच्छी, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, बस ये जो गिरावट है यहाँ पर उसके पीछे जो रीजंस हैं वो हमको देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा जो काफ़ी पॉजिटिव नजर आ रही है कंपनी के रिगार्डिंग, वो है दोस्तों रिसेंटली टेमसेक की अगर मैं बात करूँ, जो कि एक गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर की कंपनी है, बेसिकली वो प्रमोटर हैं इसके, ठीक है। टेमसेक की बात करें तो यहाँ पर ये निवेश करने वाले हैं दोस्तों इन्फो एज के साथ मिलकर करीब करीब 325 मिलियन डॉलर का, करीब करीब दोस्तों ये वैल्यू होती है करीब करीब 2800 करोड़ की, करोड़ के टर्म्स में। तो यहाँ पर 50-50% का ये जो है कंट्रीब्यूशन रहने वाला है, मतलब 1400 करोड़ यहाँ पर इन्फो एज वेंचर्स यहाँ पर निवेश करेगा और 1400 करोड़ यहाँ पर टेमसेक निवेश करेगा। मतलब कि यहाँ पर दोस्तों जो फ्यूचर ग्रोथ है उसको ये फंड करने वाले हैं और डिफरेंट जो प्रपोज्ड फंड्स और स्कीम है उसमें निवेश करने वाले हैं। एक तो आई वेंचर फंड फॉलो, दूसरा आई वेंचर इन्वेस्टमेंट फंड जहां पर ही consumer internet, B to B commerce, SaaS, cloud develop, IoT, यहाँ पर डिफरेंट जो है इनिशियल स्टेज पे जो कंपनीज हैं, स्टार्टअप्स हैं, उनमें निवेश करने वाले हैं। और कैपिटल टू बी फंड के तहत यहाँ पर डीप टेक्नोलॉजी कंपनी और आईपी फोकस फंड कंपनीज पे जो है स्टार्टअप्स में ये निवेश करने वाले हैं। और टेमसेक की बात करें तो टेमसेक दोस्तों one of the biggest foreign investor है, ये हम सभी को पता है। और यहाँ पर देखिए इसका भी थोड़ा प्रेशर हो सकता है क्योंकि बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट है, 1400 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है, ऑलरेडी 15,000 करोड़ के आसपास इनको निवेश में नुकसान हो चुका है इनकी जोमेटो और पॉलिसी बाजार की जो गिरावट है उससे। तो हो सकता है ये भी एक ओवरहैंग हो, क्योंकि सेकेंड मई के आसपास ही हमको रिपोर्ट आती हुई देखने को मिली थी। अगर मैं आपको बताऊं तो देखिए सेकेंड मई को ये जो है हमको रिपोर्ट आउट आता हुआ देखने को मिला था, लेटर टू शेयर होल्डर्स ही हमको देखने को मिला है। तो हो सकता है ये जो निवेश होने वाला है ये एक शॉर्ट टर्म के लिए डेफिनेटली यहाँ पर थोड़ा सा प्रेशर है, क्योंकि आईआरआर की मैं बात करूँ यानी कि जो इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न है वो शॉर्ट टर्म में हो सकता है हमको थोड़ा सा प्रेशर में देखने को मिले, क्योंकि शॉर्ट टर्म में अगर इनिशियल स्टेज पे किसी स्टार्टअप में फंड करेंगे, निवेश करेंगे तो उसका रिटर्न हमको शॉर्ट टर्म में मिलता हुआ देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन एक लॉन्ग टर्म ग्रोथ स्टोरी यहाँ पर नजर आ रही है जिसको ये फंड कर रहे हैं। टेमसेक यहाँ पर निवेश कर रहा है और टेमसेक ने 2019-20 के भी आसपास यहाँ पर निवेश किया था। करीब करीब दोस्तों यहाँ पर साढ़े सात सौ करोड़ की फंडिंग यहाँ पर रेस की गई थी, जिसमें साढ़े तीन सौ करोड़ के आसपास टेमसेक ने निवेश किया था। तो टेमसेक यहाँ पर लगातार निवेश कर रहा है इन्फो एज वेंचर्स में, जो कि सब्सिडरी है इन्फो एज की। तो ये फ्यूचर को लेकर यहाँ पर दोस्तों निवेश हो रहा है, मतलब कि जो भविष्य में प्रॉफिटेबिलिटी हमको नजर आएगी, पोटेंशियल इन्वेस्टमेंट जो ये कर रहे हैं भविष्य में इसकी प्रॉफिट प्रॉफिटेबिलिटी हमको होता हुआ जो है बढ़ती हुई देखने को मिल सकती है। और क्यों निवेश करें? क्योंकि यहाँ पर इन्फो एज के पास दोस्तों वो एक्सपर्टीज है, वो कैपेबिलिटीज है कि यहाँ पर इनिशियल स्टेज पे स्टार्टअप्स में निवेश किया जाए और उनको बड़ा बनाया जाए। जोमेटो की बात करें, पीवी फिनटेक की बात करें और भी हैप्पीली मैरिड की बात करें, या फिर जो इन्होंने आज से पहले कुछ यहाँ पर स्टार्टअप से, जैसे कि एक मुझे याद आता है ग्रामोफोन था, शॉप किराना था और अड्डा 24/7, ये भी धीरे-धीरे कंपनीज ग्रो कर रही हैं और अच्छे खासे वर्टिकल्स में, सात वर्टिकल में ये निवेश कर रहे हैं, ठीक है। Fintech, digital, health tech, e commerce, ad tech, gaming, drone companies में भी इन्होंने थोड़ा बहुत निवेश किया। तो अच्छे अच्छे स्टार्टअप्स में निवेश कर रहे हैं। जिस प्रकार का ग्रुप है, बिकचंदानी ग्रुप की बात करूं, मैं हितेश ओबरॉय की बात करूं, तो काफ़ी मैच्योर लीडरशिप है, काफ़ी मैच्योर एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल्स हैं इन सभी के पास। और पास्ट में इन्होंने किया है, मुझे लगता है फ्यूचर में भी ये करते हुए देखने को मिलेंगे। बाकी जो इनका नौकरी डॉट कॉम वाला प्लेटफॉर्म है वो तो एक कैश काउ जनरेटर है दोस्तों, इनके लिए ज़बरदस्त यहाँ पर कैश फ्लो जनरेट करता है और उसको ये लगातार री इन्वेस्ट करते हैं अपने दूसरे सेगमेंट में, यानी कि जो स्टार्टअप वाला सेगमेंट है। तो ये कंपनी काफ़ी अच्छी है, मुझे काफ़ी पसंद आती है, लेकिन टेक्निकल चार्ट पे थोड़ी सी वीक नजर आ रही है। तो अगर आप देखिए आपका शॉर्ट टर्म का नजरिया है तो आप यहाँ पर निकल भी सकते हैं, मैं आप पर डिसीजन कंप्लीटली छोड़ता हूँ। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो मुझे लगता है आपको यहाँ पर निचले स्तरों पर जो है इसको एवरेज करना चाहिए। बाकी दोस्तों आपका डिसीजन है, क्योंकि कंपनी में वैल्यूएशन अभी भी अट्रैक्टिव नहीं है, ठीक है, गिरावट और हो सकती है, लेकिन हमारे पास कन्विक्शन होगा तो पेशेंस होगा तो हम इस कंपनी को होल्ड करेंगे। और जिस प्रकार का मैनेजमेंट है, जिस प्रकार की फंडामेंटल्स हैं, जिस प्रकार की ग्रोथ नजर आती है इस कंपनी में, मुझे लगता है लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी शानदार कंपनी है। तो आप यहाँ पर बने रह सकते हैं। बाकी आपका क्या सोचना है, क्या समझना है, तो यहाँ पर आप मुझे कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। आई होप ये वीडियो तो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.